विजली बोर्ड विजिलेंस ने ठेकेदार को 10,000 रुपे की रिश्वत लेते हुए रंगे हातों गिरफतार किया है। आरोपी ठेकेदार पीडित व्यक्ति से हाई टेंशन लाइन को हटाने के एवज में 27,000 रुपे रिश्वत ले चुका था अब 10,000 रुपे की मांग और कर रहा था जिसे रंगे हातों गिरफतार कर लिया गया है। विजली बोर्ड विजलेंस के DSP विजेपाल ने बताया है कि उन्हें गाउं कटेसरा निवासी विजे कुमार ने शिकायत दी है कि उनकी जमीन के उपर से विजली की 11,000 वोल्टेस की हाई टेंशन लाइन जा रही है जिसे पीडित हटवाना चाहता है। इस बारे में पीडित ठेकेदार किशन निवासी गाउं नांगल ब्रहमन से मिला ठेकेदार किशन ने पीडित से 50,000 रुपए की मांग की। पीडित की शिकायत के आदार पर विजलेंस ने टीम गटित कर पाउडर लगे 10,000 रुपए ठेकेदार किशन को देने के लिए दे दिये। विजलेंस टीम ने आरूपी कपचे से विश्वत से 10,000 रुपए बरामत कर लिए गए हैं। उसे किलाफ मामला दर्चकर अदालत में पेश किया जहां से पुलीस ने आरूपी को दो दिन के पुलीस रिमांट पर लिया है। ये मामला ये है कि हमारे पास कंप्लेंड आई थी विजे कुमार का टेसरा ने दी थी और उसने मतला आया था कि मैंने जो लाइन सिप्ट करने के लिए पैसे दिये एस्टिमेट बनाया और जो ठेकदार कॉंट्रेक्टर था वो काम कर रहा था। उसने मेरे से 50,000 रुपे ले लिए फिर 7,500 रुपे ले लिए और 10,000 रुपे की और मांग कर रहा है। और ये कह रहा है कि मुझे जेई और रंसिंग ठेकदार को पैसे देने हैं। तो उस एवज में हमने रेड एंड रेड की और डूटी मुझे स्टेट के साथ में लेकर के रेड रंगे हाथों इस कॉंट्रेक्टर को पकड़ा है। और सारे पैसे की रिक्वरी हुई और उस पे मुगदमा दर्ज कर दिया तब 30,000 जारी है। हाँ जो आरोप लगाए थे स्काइट में दस जार रुपे उस ने दिये उस सारे के सारे पैसे लिक्वरी है। अभी तब 30,000 जारी हैं आगे जैसी सूर्ट होगी कारवाई अमन में लाई जाए है। हुदमा दर्ज हो रहा है। आज दो दिन के प्लिस प्रिमांड पर लाएं आगे प्रिमांड के दोरान जो विकारवाई होगी वो आगे कर दी जाए।